Hello guys, welcome back to our channel Garuda ielts and uh, today we are going to do the educating and schooling task two के vocabulary करने वाले हैं। तो जैसे कि आप लोगों को पता ही है कि ये हमारी जो वीडियो थी उसके ये पार्ट टू मतलब ये चौथी वीडियो होने वाली है। तो अगर आप अभी तक किसी ने प्रीवियस सेशंस नहीं देखे तो वो playlist में जाके प्रीवियस सेशन दे सकता है, डिस्क्रिप्शन में लिंक भी है उसका। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपकी कोई इंक्वायरी है स्टडी वर्क और टूरिस्ट वीज़ा से रिलेटेड तो immigrationgaruda@gmail.com पे भेज देना। अगर आप लोगों को कुछ भी डाउनलोड करना है तो हमारे Telegram channel पे जाके डाउनलोड कर लो, आप वहाँ पर मैसेज भी कर सकते हो, हम आपको हर चीज़ प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे। एंड सबसे इंपॉर्टेंट गाइज, चैनल को subscribe कर देना, like कर देना, शेयर कर देना, subscribe तो प्लीज़ कर देना, ठीक है। कमेंट सेक्शन में अपने व्यूज़ देना बिल्कुल ही मत भूलना, because ये मेरे लिए ज़रूरी है अपने आप को इम्प्रूव करने के लिए, and it also helps me, got it. आगे चलते हैं। तो करिकुलम एकेडमिक ग्रुप सिंथेसाइज ये हो गया था। हम चलते हैं गाइडेड लर्निंग के ऊपर। गाइडेड लर्निंग का मतलब होता है guys learning under the supervision of teacher. Teacher आप लोगों को कुछ ना कुछ पढ़ाएगा, उसको बोलते हैं guided learning. Lessons in a primary school should always contain a guided learning, otherwise the children will lose the focus. भाई प्राइमरी स्कूल्स में गाइडेड लर्निंग बहुत ज़रूरी है। अगर किसी ने अ गलत लिख दिया तो उसको बताओ कि तूने गलत लिख दिया है ना, कुछ ना कुछ मतलब जो भी पढ़ रहे हैं वो उसको बताना चाहिए गाइडेड लर्निंग में, नहीं तो चिल्ड्रन फोकस लूज कर देते हैं। आगे देखो, डाटा गैदरिंग मतलब होता है collecting information usually in a numerical form. जैसे आप लोगों ने कोई डाटा गैदर कर लिया, आप लोगों ने कोई सर्वे गैदर कर लिया, अभी हाँ दस परसेंट लोग भूखे मर रहे हैं जी, पचास परसेंट लोग भूखे मर रहे हैं, something like that. In mobile companies क्या करती हैं, mobile mobile phone companies employ many people in a data gathering task. वो डाटा बहुत गैदर करती हैं to see how users are using the phones and internet. भाई लोग कैसे यूज़ कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल आप लोग क्या करना, गूगल पे जाके ना दो तीन दिन सर्च करते रहना कि भाई अच्छे शूज़ अच्छे शूज़। दो तीन दिन बाद क्या, मैं तो बोलता हूँ कि एक या दो दिन के बाद आपको ना यूट्यूब पे शूज़ की ऐड देखने को मिल ही जाएगी, क्योंकि वो आप लोगों का डाटा गैदर करके आप लोगों की ही उसी के आधार पर ऐड दिखा देते हैं। समझे, इसको बोलते हैं data gathering. Distance learning simple सी बात है, लर्निंग मतलब सीखना, डिस्टेंस मतलब दूर से। आप घर बैठे बैठे कुछ भी सीखते सीख सकते हो आजकल। द लर्निंग बाय इंटरनेट और email rather than face to face. भाई आप इंटरनेट से कुछ सीखते हो rather than face to face, समझ में आया। My mother took an entire degree by distance learning over a period of five years. मेरी माँ को पाँच साल में उन्होंने बीए की डिग्री ली इग्नू से, वो भी क्या डिस्टेंस एजुकेशन से, समझ में आया, मतलब घर बैठे पढ़ते रहे। सेल्फ स्टडी का मतलब होता है कि बच्चा खुद अपने आप ही पढ़ता रहे। Studying using a course without a teacher's involvement, teacher की उसमें इन्वॉल्वमेंट नहीं होती, टीचर आपको कुछ नहीं पढ़ा रहा था, उसको बोलते हैं सेल्फ स्टडी, जो आप लोगों को हमेशा करनी चाहिए। सैम्पल कुछ पढ़ा करो, कुछ वीडियोस देखा करो, ये वीडियोस आते जाते, जैसे मान के चलो बस बस में जा रहे हो आ रहे हो, तब ये बात इन सारे लेक्चर्स को सुन सकते हो। There are many health study guided to improve your English and some them are actually quite good. कुछ सेल्फ स्टडी गाइडेड होते हैं, वो अच्छे भी होते हैं, बहुत सारे हैं। आगे चलते हैं। To discriminate between sources, sources के बीच में डिस्क्रिमिनेट करना, डिस्क्रिमिनेट कि भाई ये अच्छा ये गलत है, ये सही है, ये ऐसा कुछ है। To decide whether one course is better और more reliable than other courses, भी एक कोर्स अच्छा है या बुरा वो देखना, अच्छी बात है डिस्क्रिमिनेट करना।
Children should not study using unsupervised internet access. भाई देखो, आप लोगों को भी बोलता हूँ मैं, अगर आप लोगों के पास इंटरनेट एक्सेस है ना तो इसका मतलब ये नहीं है कि यूट्यूब पर जितनी वीडियोज़ उठा के देखने लग जाओ। भाई कंपेयर करो, डिस्क्रिमिनेट करो कौन सा सोर्स अच्छा है कौन सा नहीं, वो देखो जो अच्छा है। Because they can't discriminate between the sources of information, that's why they always keep like, oh वो this is also a video I should watch that, this is also a video I should watch that. You should not do that, ऐसा नहीं करना चाहिए आप लोगों को, ठीक है। आगे चलते हैं। उसके बाद है to sift information to remove unwanted और लेस यूजफुल इन्फॉर्मेशन। मान के चलते हैं कि आपको यहाँ इस लेक्चर में कुछ ऐसी चीज़ें मिली जो आप, आपके लिए यूजफुल नहीं है, तो आप उन शब्दों को क्यों लिखोगे, नहीं लिखोगे ना। वो जो इंपॉर्टेंट है वही लिखोगे जो है, समझ आया। फालतू हर चीज़ लिखने की कोशिश नहीं करनी, ऐसी इन्फॉर्मेशन जो अनवांटेड है उसको रिमूव कर दो। I had to sift hundred of the pages of the data to arrive at my conclusion when I did my thesis. जब मैंने अपनी थीसिस बनाई तो मैंने बहुत सारा हंड्रेड ऑफ डाटा, इतनी सारी लाइन से काट पीट दी, मेरे को अच्छी नहीं लगी वो, इसीलिए। द मार्शल फैक्ट का मतलब होता है to organise a fact in support of an idea. जैसे आपको कोई आइडिया दिया, मेन आइडिया दिया, उसके आप क्या करोगे, उसके संदर्भ में ना उसके लिए कुछ ना कुछ सपोर्टिंग आइडियाज दोगे, उसको बोलते हैं organising idea, marshal facts. In IELTS essay you should marshal a fact to support each idea in argument. आपने कोई आर्गुमेंट दिया, उसको सपोर्ट करने के लिए आपको मार्शल फैक्ट देने पड़ते हैं ielts एसे में, ये तो सिंपल सी बात है। An integral part of syllabus, syllabus का ऐसा हिस्सा जिसको आप तोड़ नहीं सकते, ठीक है, वो सेंट्रल और इनडिस्पेंसिबल हिस्सा होता है, एसेंशियल, बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत सेंट्रल, बहुत इंडिस्पेंसिबल। इंडिस्पेंसिबल का मतलब होता है जिसको आप तोड़ नहीं सकते, डिस्पेंसिबल मतलब जो टूट जाए, ठीक है, उसको बोलते हैं an integral part of something. Nutrition is an integral part of food science these days. जो न्यूट्रिशन है वो फूड साइंस का बहुत इंटीग्रल पार्ट बन, बन चुका है, बहुत इंपॉर्टेंट और अटूट हिस्सा बन चुका है, हम उसको अलग नहीं कर सकते। आगे देखो, to work study under a supervision, ये तो अगेन मेरे ख्याल से रिपीट हो गया, ये तो पहले हम पढ़ चुके हैं सुपरविजन में वर्क करना और स्टडी करना, ठीक है, तो ये हम नहीं करेंगे। task2 देख लेते हैं फटाफट से, एक अच्छा सा सिंपल सा, ये बोलते हैं the internet will never replace a traditional book sources in a school, कि इंटरनेट कभी भी ट्रेडिशनल बुक सोर्स को रिप्लेस ही नहीं कर सकता। How far you agree with the prediction के साथ आप कैसे एग्री करते हो? मैं तो नहीं करता भाई एग्री। ट्रेडिशनल बुक्स हमेशा इंपॉर्टेंट रहेंगी, बुक्स, बुक्स हाँ, बुक्स हमेशा इंपॉर्टेंट रहेंगी ही रहेंगी, we can not ever and ever replace them, समझ में आया। This is a huge range of resources, बहुत सारे रेंज है अवेलेबल है मॉडर्न टीचर्स के लिए, राइट सिलेक्शन है, कैसे पढ़ना है कैसे नहीं पढ़ना, स्कूल करिकुलम्स में पता नहीं क्या क्या चीज़ें आजकल आ, मैं आपको वैसे मोटा मोटा बता रहा हूँ इस पढ़ लेना, ठीक है, स्क्रीनशॉट लेके, क्योंकि मैं आपको हर एक लाइन तो नहीं समझाऊंगा इसमें, क्योंकि इतना इंपॉर्टेंट है नहीं है। बस वैसे आपको बता रहा हूँ कि हाँ भाई ऐसे ऐसे एसेज में आप ऐसा कुछ इस्तेमाल कर सकते हो। जैसे फर्स्टली क्या है, कोर्स बुक है, आप क्या करो उसको, वेदर कन्वेंशनल डिजिटल है जैसा भी है, अगर आप डेवलप करोगे किसी एक्सपर्ट के द्वारा, अगर आप डेवलप करा हुआ है उसको इनकॉर्पोरेट करो अपने सब्जेक्ट में, अपने सिलेबस में, आप उसको टेस्टिंग कर सकते हो प्रोसीजर की, फॉर्मल एग्जामिनेशन, कंटिन्यूस एग्जामिनेशन के दौरान भी कौन टीचर भी कर सकते हैं।
दिस मीन्स कि भाई दे प्रूवन वो इम्प्रूवमेंट करेंगे एकेडमिक अचीवमेंट की, किसकी? स्टूडेंट की। उसको इन्हांस करेंगे पोटेंशियल को, प्रोग्रेस को, फर्दर हाई स्कूल में उसके लिए इस्तेमाल भी हो सकेगा। फर्दर मोर क्या है, जो यूज़ है मॉडर्न बुक्स का, सिलेबस का, वो पीपल को मतलब बच्चों को अलाउ करता है कोऑर्डिनेट करना उनकी स्टडी में, ग्रुप वर्क में। होपफुली वो उनको, उनके जो लेसन्स हैं उनको ज़्यादा ऑटोनोमस बना देता है कि आप ग्रुप स्टडी करो, ठीक है, सेल्फ स्टडी करो, ग्रुप डिस्कशंस करो, ऐसा कुछ। दिस इन इटसेल्फ क्या करता है, teacher study skills such as उनको इंडिपेंडेंट रिसोर्सेज प्रोवाइड करते हैं ताकि आप सिंथेसाइज कर उसको जो भी है हमारा ना। फिर रूट लर्निंग हो गया, वो ओल्ड फैशन है, आजकल लोग एसिमिलेट करते हैं इन्फॉर्मेशन को, उसको देखते हैं कि भाई सही है गलत है, वो फैक्ट्स को चेक करते हैं इंटरनेट पे, सप्लीमेंट भी कर लेते हैं अपने उसको फैक्ट्स को और असिमिलेट कर लेते हैं सारे के सारे इन्फॉर्मेशन को, है कि नहीं। लेकिन दूसरी तरफ क्या है भाई, हो भी सकता है, मतलब नहीं भी हो सकता। जैसे कैसे भाई, जो टीचर का रोल है वो बहुत अच्छा है, क्योंकि वो स्कूल भी तो मैनेज करना है ना भाई अपना, आपको कोई मोटिवेट भी तो करने वाला होना चाहिए। क्या पता आप लोग यूट्यूब से देख देखते कहीं और भटक जाओ, ऐसा तो नहीं होना चाहिए ना, आपको कुछ गाइड करने वाला तो होना चाहिए। इंटरनेट क्या है वो मतलब guided learning process remains a guided learning process, not an exercise in data gathering. मतलब ऐसा कुछ नहीं कर सकते, अनरिलायबल भी है, मिसलीडिंग भी है बहुत कुछ। आपको कुछ यूट्यूब चैनल मिलते हैं कि भाई हाँ ये प्रिडिक्शन है ट्वेंटी फोर एग्जाम की, आप देखने बैठ जाते हो पागलों की तरह उसी में गुम हो जाते हो, ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए गाइस, ठीक है। मेरे को नहीं लगता कि कोई भी बंदा है जो एग्ज़ाम को प्रिडिक्ट कर ले। थोड़ा सा अपना जो विवेक है ना, अपना जो दिमाग है उसको लगाया करो, इस्तेमाल किया करो, अपने हिसाब से काम करना सीखो, इंडिपेंडेंट लर्निंग सीखो, ठीक है, डिस्क्रिमिनेट करना सीखो रिसोर्सेज में, ठीक है, मॉर्शल फैक्ट्स लगाना सीखो कि अपने रिसोर्सेज में कौन सा ज़्यादा सही है कौन सा गलत है, और जो भी हो उसको इंटीग्रल पार्ट बनाओ और सुपरविज़न के अंडर काम करो अपने, या तो नहीं माँ बाप के या फिर किसी भी टीचर के अंडर सुपरविज़न में काम करना सीखो, और ज़रूरी भी है। ये तो मैंने आपको वैसे क्या करते हैं, ये शब्दों के बारे में बताया कि वर्ड्स कैसे यूज़ हो सकते हैं, आप इनको पढ़ लेना बाद में स्क्रीनशॉट लेके, सही है कि नहीं। तो आज की वीडियो में गाइस सिर्फ इतना ही हो गया। हाँ, उसके बाद हमारे पास हो जाती है ख़त्म। तो आज हमने टॉपिक करा है कौन सा, एजुकेटिंग एंड schooling से रिलेटेड task2 vocabulary, ठीक है। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।